Everyone, welcome to knowledge iq studio. मैं lakhan भारद्वाज आपका अपने current affairs शो में स्वागत करता हूं। आज है 17 जुलाई और 17 जुलाई से रिलेटेड जितने भी current affairs होंगे मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा और हर क्वेश्चन से रिलेटेड सारे फैक्ट भी आपको बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखिए। मैं लास्ट में आपसे होमवर्क का क्वेश्चन ही पूछूंगा जिसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। चलिए आज की current affairs शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, Which airport introduce India's first fully contactless car parking? किस हवाई अड्डे ने भारत की पहली पूर्ण संपर्क रहित कार पार्किंग की शुरुआत की? तो ये कौन सा हवाई अड्डा है जिसने फुली कॉन्टैक्टलेस कार पार्किंग शुरू की है? इसका करेक्ट आंसर है option C, Rajiv Gandhi international airport. इसको जीएमआर एयरपोर्ट भी बोलते हैं। ये कहाँ पर है? ये हैदराबाद में है। GMR Hyderabad international airport limited ने पूरी तरह संपर्क रहित एयरपोर्ट कार पार्किंग की सेवा शुरू की। इसको क्या बोलते हैं? राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी बोला जाता है। ये कहाँ पे है? हैदराबाद में। ध्यान रखिएगा। Move next question, Who has been appointed as the brand ambassador of Sports Adda, the news and information website for cricket, football and kabaddi? Cricket, football और कबड्डी के लिए समाचार और सूचना वेबसाइट स्पोर्ट्स अड्डा। ये कौन सी वेबसाइट है? इंफॉर्मेशन और न्यूज़ वेबसाइट है स्पोर्ट्स अड्डा। इसने अपने ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। ऑप्शन बी है ब्रेट ली। ये ब्रेट ली हैं, ये ऑस्ट्रेलिया के पूर्व क्रिकेटर हैं, ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर ब्रेट ली। इनको अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। किसने? स्पोर्ट्स वेबसाइट स्पोर्ट्स अड्डा ने। Move next question, Indian Railways first cable stayed rail bridge Anji Khad bridge is located which state? भारतीय रेलवे का पहला केबल स्टेड रेल पुल अंजी खाद ब्रिज किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो ये कहाँ पर है? Option C Jammu Kashmir. Anji Khad bridge जो पहला केबल वाला भारतीय रेलवे का पुल है, ये शानदार अंजी खाद पुल जल्दी जम्मू कश्मीर में मनाया जा रहा है, जो कटरा और रियासी को जोड़ेगा। किसको? कटरा और रियासी को जोड़ेगा। ये कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में। ये पुल कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन द्वारा बनाया जा रहा है। किसके द्वारा? कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन द्वारा विकसित किया जा रहा है। यह उधमपुर, श्रीनगर और बारामूला रेलवे जो लिंक परियोजना है उसका ही एक हिस्सा है। किसका हिस्सा है? उधमपुर, श्रीनगर, बारामूला एक रेल लिंक परियोजना है, उसका हिस्सा है। तो ये अंजी खाद ब्रिज कहाँ मनाया जा रहा है? जम्मू कश्मीर में। ध्यान रखिएगा।
Move next question. Which ministry release the Pragyata guidelines for digital education? किस मंत्रालय ने ऑनलाइन डिजिटल शिक्षा के लिए प्रज्ञाता दिशा निर्देश जारी किए? तो प्रज्ञाता दिशा निर्देश किसने जारी किए? इसका करेक्ट आंसर है option A, human resources development ministry. मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने ऑनलाइन शिक्षा के लिए प्रज्ञाता गाइडलाइन जारी की। इस गाइडलाइन के अंतर्गत प्राइमरी से फर्स्ट तक के जो बच्चे हैं, जो स्टूडेंट हैं, उनको ऑनलाइन क्लास दी जाएगी ओनली थर्टी मिनट की। थर्टी मिनट से ज़्यादा की ऑनलाइन क्लास उनको नहीं दी जाएगी जो प्राइमरी से फर्स्ट क्लास के बच्चे हैं। और फर्स्ट टू एट तक के बच्चे हैं, जो एक क्लास एक से लेकर आठ तक के बच्चे हैं, उनको दो ऑनलाइन सेशन की क्लास दी जाएंगी। और नाइन से ट्वेल्व तक के जो बच्चे हैं उनको चार ऑनलाइन सेशन दिए जाएंगे। तो प्रज्ञाता के आठ चरण हैं। कौन कौन से स्टेप हैं प्रज्ञाता के? योजना, समीक्षा, व्यवस्था, मार्गदर्शन, बात, असाइन, ट्रैक और सराहना। ये सारी चीज़ें प्रज्ञाता के अंतर्गत शामिल हैं। ये हमारे एचआरडी मिनिस्टर ने लॉन्च किया। तो हमारे एचआरडी मिनिस्टर कौन है? वो हैं रमेश पोखरियाल निशंक। हमारे ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्टर हैं रमेश पोखरियाल निशंक। उन्होंने ही इस योजना का लॉन्च किया। क्या नाम है? प्रज्ञाता। ये किसके लिए यूज शुरू की गई? डिजिटल एजुकेशन के लिए। Move next question. Find the state which plan to upgrade Poba reserve forest into wild life sanctuary. किस राज्य ने पोबा रिजर्व वन को वन्यजीव अभ्यारण्य में अपग्रेड करने की योजना बनाई? तो पहली बात तो ये पोबा रिजर्व वन कहाँ पर है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, असम में है। ये Poba reserve one, Poba reserve forest Assam में है और इसको वन्यजीव अभ्यारण्य वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का अपग्रेड करने में योजना बनाई गई है। असम की बात कर रहे हैं, असम के सीएम हैं सर्बानंद सोनोवाल। कौन है? सर्बानंद सोनोवाल, ध्यान रखिएगा। और इन्होंने ही पोबा रिजर्व वन को वन्यजीव अभ्यारण्य में अपग्रेड करने की योजना बनाई। पोबा रिजर्व bank कहाँ पर है? ये पोबा रिजर्व जो फॉरेस्ट है ये असम के धेमाजी जिले में है। कहाँ पर है? असम की धेमाजी डिस्ट्रिक्ट में, धेमाजी डिस्ट्रिक्ट में, ध्यान रखिएगा। Move next question. Name the person who has been appointed as the new vice president of Asian Development Bank ADB. उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसे एशियाई विकास bank एडीबी का नया उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तो एडीबी के नए वाइस प्रेसिडेंट कौन होंगे? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए अशोक लवासा। जैसा इमेज में आप देख पा रहे हैं ये अशोक लवासा जी हैं, इनको एडीबी का नया उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है। एडीबी के जो वर्तमान उपाध्यक्ष हैं, जो वर्तमान वाइस प्रेसिडेंट हैं, वो हैं दिवाकर गुप्ता, और दिवाकर गुप्ता का स्थान लेंगे अशोक लवासा। एडीबी की बात कर रहे हैं हम। एडीबी का हेडक्वार्टर है मनीला में। कहाँ पे? मनीला में, और मनीला है फिलीपींस में। एडीबी की स्थापना हुई थी 19 दिसंबर 1966 को। 19 दिसंबर 1966 में एडीबी की स्थापना हुई थी। और एडीबी के नए वाइस प्रेसिडेंट किसको नियुक्त किया है? अशोक लवासा को। Move next question. Google's Alphabet Inc to buy what percent stake in Reliance Industries Limited RIL Jio platform for rupees thirty three thousand seven hundred thirty seven crore. Google के अल्फाबेट इंक ने 33,737 करोड़ तैंतीस हज़ार सात सौ सैंतीस करोड़ रुपए में रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड के रिलायंस जियो प्लेटफॉर्म में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदी? या ये कह सकते हैं गूगल के अल्फाबेट इंक ने रिलायंस जियो प्लेटफॉर्म में कितने परसेंट हिस्सेदारी खरीदने की घोषणा की? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी 7.73%, 7.73% हिस्सेदारी गूगल अल्फाबेट इंक खरीदेगा। किसमें? जियो प्लेटफॉर्म में। गूगल के सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई। कौन है? सुंदर पिचाई। और रिलायंस जियो के चेयरमैन कौन है? मुकेश अंबानी। मुकेश अंबानी। गूगल की जो कंपनी है अल्फाबेट इंक, इसके भी सीईओ सुंदर पिचाई हैं और तैंतीस हज़ार सात सौ सैंतीस करोड़ रुपए में सात पॉइंट सात तीन परसेंट हिस्सेदारी खरीदेगा Google. Move next question. India along with which country and Food and Agriculture Organization FAO has co-hosted the official launch of 2021 International Years of Fruits and Vegetables. Bharat ने किस देश तथा खाद्य और कृषि संगठन एफएओ के साथ 2021 international year of fruits and vegetables की आधिकारिक लॉन्च की सह मेजबानी की? मतलब ये जो होस्ट किया ये किस देश के साथ किया इंडिया ने? ऐसा करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी चिली के साथ। भारत और चिली ने year of fruits and vegetables की लॉन्च की मेजबानी की, तो किसके साथ? चिली के साथ। ध्यान रखिएगा। Move next question. Who has been chosen for the USIBC Global Leadership Award 2020? USIBC Global Leadership Award 2020 के लिए किसे चुना गया? तो USIBC Global Leadership Award के लिए चुना गया है, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी एन चंद्रशेखरन और जिम टेकलेट, इन दोनों को ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड यूएसआईबीसी के लिए चुना गया। किसको? एन चंद्रशेखरन और बी जिम टेकलेट, इन दोनों को, मतलब इसका आंसर है बोथ ए एंड बी, इन दोनों को यूएसआईबीसी ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड 2020 के लिए चुना गया। Move next question, Who has inaugurated the fifth edition of the conference on aerospace and defense manufacturing technology? Aerospace and defense manufacturing technologies पर सम्मेलन के पांचवें संस्करण का उद्घाटन किसने किया? ये किसने किया है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी श्रीपद यसो नायक। जैसा इमेज में आप देख पा रहे हैं, ये श्रीपद यसो नायक हैं, ये हमारे केंद्रीय राज्य रक्षा मंत्री हैं। कौन है? हमारे केंद्रीय राज्य रक्षा मंत्री हैं श्रीपद यसो नायक, और इन्होंने ही fifth edition of conference aerospace and defence manufacturing technology का उद्घाटन किया। तो ध्यान रखिएगा। कल का जो हमारा क्वेश्चन मैंने आपको दिया था उसका आंसर है which state has form panel commission to decide on tribe tribal status for of Rabari, Bharwad and Charan communities. Rabari, Bharwad और चरण समुदायों की आदिवासी स्थिति पर निर्णय करने के लिए किस राज्य ने पैनल आयोग का गठन किया? तो किसने किया? इसका करेक्ट आंसर है गुजरात। जैसा हम देख पा रहे हैं ऑप्शन ए गुजरात इसका करेक्ट आंसर है। आज का जो हमारा क्वेश्चन है जो आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है वो ये है, in which country Vikram Doraiswamy has been appointed as the new ambassador of India. Vikram Doraiswamy को किस देश में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लिखिएगा जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा याद रहे, क्योंकि हम जो लिख देते हैं वो कभी नहीं भूलते। आज हमने 17 जुलाई के जितने भी current affairs आपके साथ डिस्कस किए। और आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब ना किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आप मुझे फेसबुक और टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। फेसबुक और टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वहाँ जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you.